Calendar year का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Calendar year को आप हिंदी में कैलेंडर वर्ष कह सकते हैं और Calendar year का मतलब होता है जो एक जनवरी से शुरू होकर 31 दिसंबर तक का जो साल होता है उसको Calendar year कहते हैं। यानी कि ईयर जो है अलग अलग तरीके के हो सकते हैं। जैसे भारत में जो फाइनेंशियल ईयर है वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है, लेकिन Calendar year जो है वो पूरी दुनिया में एक जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक ही होता है। तो ये जो एक साल की अवधि होती है इसे एक Calendar year कहा जाता है, जिसमें तीन सौ पैंसठ या तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।